हे गाइस, और एक कमाल के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम डिटेल्स में कंपैरिजन करने वाला है between Poco F3 GT versus OnePlus Nord 2 के बीच में कंपैरिजन करेंगे। कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है आपके नीड्स के अनुसार। अगर आपको अच्छा डिस्प्ले चाहिए तो कौन सा लेना चाहिए, अगर आपको अच्छा कैमरा चाहिए तो कौन सा लेना चाहिए, और भाई कौन सा फ़ोन में क्या आपको अच्छा देखने के लिए मिल जाएंगे, सब कुछ डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो अभी लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखते रहिए, आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है इसी दोनों फ़ोन के रिगार्डिंग। तो भाई अगर आपको इसी दोनों फ़ोन में से किसी एक फ़ोन को लेना है तो भाई लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखते रहिए। एंड ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, शुरू करेंगे। तो भाई सबसे पहले बात करेंगे इसी दोनों फ़ोन के लॉन्च डेट। तो Poco F3 GT जो है ना 23 जुलाई को इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च होने वाला है एंड जो OnePlus Nord 2 है उसको 22 जुलाई को लॉन्च करने वाला है। मतलब 22 जुलाई में आपको OnePlus Nord 2 देखने के लिए मिल जाएंगे एंड 23 जुलाई को आपको Poco F3 GT देखने के लिए मिल जाएंगे। दोनों फ़ोन ही आपको 5G देखने के लिए मिल जाएंगे, तो 5G में कोई भी कंपेरिजन नहीं होने वाला है। तो भाई सबसे पहले बात करेंगे Poco F3 GT की डिस्प्ले के बारे में। तो भाई 6.67 इंच का एक full HD plus OLED display के साथ ये फोन आपको देखने के लिए मिलेंगे। साथ में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने के लिए मिल जाएंगे, जो बहुत ही स्मूथनेस प्रोवाइड करने वाला है डिस्प्ले पे। एंड भाई 480 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी मिलेंगे, जो भाई गेमिंग में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। Side mounted fingerprint scanner इस फोन में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। HDR10 plus का सपोर्ट भी इस फोन में देखने के लिए मिल जाएंगे, जो बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले इसको बना देते हैं। तो भाई बात करेंगे OnePlus Nord 2 के डिस्प्ले के बारे में। तो भाई इधर आपको 6.43 इंच का एक full HD plus AMOLED display के साथ ये आ रहा है। साथ में आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेंगे और भाई इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर इस फोन में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो भाई डिस्प्ले वाइज मुझे Poco F3 GT का डिस्प्ले बहुत ही अच्छा लगा एंड OnePlus Nord 2 का डिस्प्ले भी अच्छा है, बट पोको के जैसा नहीं है। एंड पोको में आपको जस्ट एक uh, दिक्कत वाला बात है, जो आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने के लिए मिल जाता है। एंड OnePlus Nord 2 में आपको इन डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आपको इन डिस्प्ले अच्छा लगता है तो भाई आप जरूर से Nord 2 के साथ जा सकते हो। तो भाई नेक्स्ट हम बात करेंगे Poco F3 GT की प्रोसेसर के बारे में। तो इधर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे MediaTek Dimensity 1200 सीरीज की चिपसेट, जो एक 5G चिपसेट है, 6 nm पे चिपसेट बेस है। Mali G77 MC9 का GPU इस फोन में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जो बहुत ही अच्छा performance and day to day life में आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस निकल के दे देंगे। अगर हम बात करेंगे OnePlus Nord 2 के प्रोसेसर के बारे में, तो इधर भी आपको सेम टू सेम प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाएंगे MediaTek Dimensity 1200 सीरीज के चिपसेट। तो भाई चिपसेट में कुछ भी कंपेरिजन नहीं होने वाला है, दोनों में आपको सेम टू सेम परफॉर्मेंस निकल के दे सकते हैं, बट इसमें ऑप्टिमाइजेशन का कुछ बात हो सकता है, क्योंकि अगर जो फोन जितना ज़्यादा ऑप्टिमाइज होंगे उतना अच्छा परफॉर्मेंस निकल के दे देंगे। तो भाई बात करेंगे Poco F3 GT के कैमरे के बारे में। तो पीछे आपको तीन कैमरा मिलेंगे, 64 मेगापिक्सल का मेन, 8 का अल्ट्रा वाइड एंड 2 का मैक्रो। एंड फ्रंट की बात करेंगे तो भाई 16 मेगापिक्सल का एक पंचुअल सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिल जाएंगे। और भाई बात करेंगे Nord 2 के कैमरा, तो भाई इधर आपको तीन कैमरा मिलेंगे, इसमें भी 50 मेगापिक्सल का मेन, 8 का अल्ट्रा वाइड एंड 2 का मैक्रो इधर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। भाई सोनी का सेंसर लगाया जाएगा Nord 2 के जो कैमरा होने वाला है, मेन सेंसर 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर में आपको सोनी का सेंसर देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड फ्रंट की बात करेंगे तो भाई 32 मेगापिक्सल का एक पंचुअल सेल्फी कैमरे के साथ आने वाला है, उसमें भी आपको सोनी का सेंसर देखने के लिए मिल जाएंगे, जो बहुत ही बढ़िया फोटो सबको खींच के दे सकते हैं। तो भाई कैमरे के मामले में OnePlus Nord 2 इधर बाजी मार लेता है। तो भाई बात करेंगे Poco F3 GT के बैटरी के बारे में, तो भाई इधर आपको 5000 mAh की बैटरी मिलेंगे, साथ में 67 वाट का फास्ट चार्जिंग मिल जाता है, जो बहुत ही जल्दी आपके बैटरी को भी चार्ज करने वाला है। अगर हम बात करेंगे OnePlus Nord 2 के बैटरी के बारे में, तो इधर आपको 4500 mAh की बैटरी मिलेंगे, साथ में 65 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया, मतलब फास्ट चार्जिंग के मामले में दोनों ही सेम टू सेम है, ठीक है। तो दोनों का मतलब एक में आपको बैटरी ज़्यादा मिलता है, एक में आपको कम मिलता है। तो भाई पोको में आपको ज़्यादा बैटरी एमएच देखने के लिए मिल जाता है, तो भाई बैटरी के मामले में पोको आगे निकल जाता है। तो भाई बात करेंगे अदर कनेक्टिविटी के बारे में, तो भाई Poco F3 GT में आपको टाइप सी का पोर्ट मिलेंगे, बट सैडली आपको three point five M headphone jack देखने के लिए नहीं मिलेंगे। Android 11 out of the box, M I U I 12 पे ये रन करेंगे। अगर हम बात करेंगे OnePlus Nord 2 के बारे में, तो भाई इधर आपको टाइप सी का पोर्ट मिलेंगे, ऑक्सीजन OS 11.3 पे ये रन करेंगे, Android 11 out of the box, but इसमें भी आपको 3.5 mm हेडफोन जैक देखने के लिए नहीं मिलेंगे। मेरे हिसाब से Poco F3 GT में 3.5 mm हेडफोन जैक होना चाहिए था, क्योंकि ये एक गेमिंग सेंट्रिक फ़ोन है, तो इसमें ज़रूर से होना चाहिए था, बट इस फ़ोन में आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे। तो भाई फाइनली बात करेंगे इसकी प्राइसिंग के बारे में, तो ये Poco F3 GT जो है उसका प्राइसिंग आपको अंडर 30,000 में मिलेंगे एंड OnePlus Nord 2 का भी अंडर 30,000 में मिलेंगे। तो भाई प्राइस दोनों का सेम है, बट इसका जो फीचर्स है थोड़ा सा कम ज़्यादा है। जैसे आपको Poco F3 GT में अच्छा डिस्प्ले मिलेंगे, OnePlus Nord 2 में आपको कैमरा अच्छा मिलेंगे एंड Poco F3 GT में आपको बैटरी में ज़्यादा मिलता है, बट Nord 2 में आपको कम मिल रहा है। बट आपको ओवरऑल एक अच्छा फ़ोन निकल के दे सकते हो OnePlus Nord 2। But अगर आपको गेमिंग सेंट्रिक फ़ोन चाहिए तो आप ज़रूर से Poco F3 GT को ले सकते हो। अगर आपको मतलब कैमरा से प्यार है तो भाई आप ज़रूर से OnePlus Nord 2 के साथ जा सकते हो। बट इधर भी डिस्प्ले उतना बुरा नहीं है OnePlus Nord 2 में, क्योंकि AMOLED डिस्प्ले लगाया गया है, 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी रहेंगे, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट अगर आपको चाहिए तो आप ज़रूर से OnePlus Nord 2 के साथ जा सकते हो। एंड भाई अगर आपको गेमिंग सेंट्रिक फ़ोन चाहिए, गेमिंग ज़्यादा करते हो, अगर आप हार्ड कोर गेमर हो तो POCO F3 GT को आप जरूर से परचेस कर सकते हो अंडर 30,000 में। तो भाई ये दोनों फ़ोन का डिटेल्स में कंपैरिजन आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बता सकते हो। तो ये वीडियो इतना ही था, अगर आपको थोड़ा सा ही पसंद है एक लाइक कर सकते हो, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलते मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।